दोस्तों यदि आप WhatsApp का अकाउंट हमेशा के लिए पर्मानेंटली डिलीट करना चाहते हैं तो इस प्रकार से डिलीट कभी ना करें इस तरह से डिलीट करने से WhatsApp अकाउंट डिलीट नहीं होता है बस फोन में से WhatsApp उन इंस्टॉल हो जाता है तो WhatsApp अकाउंट को पर्मानेंटली हमेशा के लिए कैसे डिलीट करें हाई ये बताते हैं इसके लिए सबसे पहले WhatsApp को ओपन करें WhatsApp जब ओपन हो जाए तो उपर दाहिने तरफ त्री डॉट को खोलें त्री डॉट को खोलने के बाद सेटिंग को खोलें सेटिंग के अंदर में अकाउंट को खोलें अकाउंट के अंदर में डिलीट मय अकाउंट को ओपन करें इसे खोलें इसके अंदर में देखेंगे मॉबाइल फोन लिखने का एक जगा दिया हुआ है यहाँ पर उस मॉबाइल फोन को लिखें जिस mobile phone number से आपका WhatsApp बना हुआ है इसके बाद नीचे लाल रंग से लिखा हुआ delete my account को खोलें, प्रेस करें इसके अंदर में देखेंगे कि दो विकल्प दिया हुआ है पहला है select a reason इसमें जाकर कोई भी region आप select कर सकते हैं मैं other reasons select कर रहा हूँ और दूसरा वाला option इसे छोड़ दें और उसके बाद सबसे नीचे delete my account को प्रेस करें उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर लिखा गया है proceed to delete your account सबसे नीचे red color delete my account को प्रेस करेंगे तो इस तरह से यह WhatsApp अकाउंट हमेशा के लिए permanently delete हो गया है वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक शेयर और सबस्क्राइब कर दीजिए झाले और सबस्क्राइब करेंगे लिए करेंगे लिए